नमस्कार दोस्तों तो आज हम कथा दर्पण में आपको कृष्णा सोबती जी की कहानी सुनाने वाले हैं, जिन्होंने उनमें लिखा था दादी अम्मा। तो पहले इनके बारे में आपको जानकारी दे देते हैं और ये लेसन बहुत बड़ा है तो मैं भी इसका पार्ट वन, पार्ट टू या पार्ट थ्री भी आ सकता है। तो बिना वक्त गवाए स्टार्ट करते हैं। कृष्णा सोबती का जन्म गुजरात में 18 फरवरी 1925 1925 को हुआ था। विभाजन के बाद वे दिल्ली में आकर बस गई और तब से यहीं रहकर साहित्य सेवा कर रही थी। उन्होंने 1980 में जीना नामा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, उनको जो प्राइज़ मिला था ज़िंदगी नामा के नाम, सॉरी। उन्नीस सौ छियासठ नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में उन्हें साहित्य अकादमी का फेलो बनाया गया, जो आदमी अकादमी का सर्वोच्च सम्मान है। आ, फिर डायरेक्ट कूद के आ जाते हैं नीचे, क्योंकि सिर्फ इंट्रो दिया गया है, इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। आते हैं मनुस्मृति में, जो इन्होंने मनु उपन्यास लिखे हैं। उपन्यास तो डर से डर से बिछड़ी, मित्रों मनन रंजनी, यारों के यार तीन पहाड़। आ, मैं आपको सजेस्ट करूंगा यारों के यार तीन पहाड़ आप एक बार ज़रूर पढ़ें, या आप कमेंट करके बताएं अगर आपको पढ़ना है। बहुत ही बेस्ट इन्होंने उपन्यास लिखा था उसमें। अंधेरे के सूरजमुखी अंधेरे के एंड सोबती एक सौ, ये सब इनके उपन्यास है। और इनकी मृत्यु हुई है 25 जनवरी 2019 को। तो ये जो मैंने सिर्फ इम्पोर्टेंट बताया, बीच का जो मैंने गैप मारा वो इसलिए मारा क्योंकि वो इतना आ, बहुत बड़ा हो जाता है और इतना मायने नहीं रखता। तो लेसन में आते हैं सीधे, दादी अम्मा। तो इनका टाइटल है दादी अम्मा। स्टार्ट करते हैं लेसन को। बाहर फिर आ गई वसंत की हल्की हवाएं, पतझड़ के फीके ओठों को चुप चुपके से चूम गई। जाड़े ने सिकड़े सिकड़े पंख फड़फड़ाए और सर्दी दूर हो गई। आंगन में पीपल के पेड़ पर नए पत्ते खिलखिल आए, परिवार के हंसी खुशी में तेरन दिन रात मुस्कुराए उठे। भरा भराया घर संभाली सवरी सी सुंदर सलोनी बहुए, चंचलाता से खिलखिलाती बेटियां। ये बेटियां संभलनी संवरनी ये आप इम्पोर्टेंट है, मैं बोलते जाऊंगा, और जो इम्पोर्टेंट नहीं रहेगा मैं स्पीक करने वाला हूँ, तो आप इतना टेंशन मत लेना है ना, कमेंट करके ऐसे मत फिर बोलने लगा भाई आपने पूरा लेसन नहीं पढ़ाया। पढ़ा रहा हूँ लेकिन इन शॉर्ट में पढ़ा रहा हूँ कि आपका टाइम भी बचे और पूरा लेसन भी कंप्लीट हो जाए ईजी वे में। मजदूर वाले वाले युवा वाले बेटा, बाहों वाले बेटा, मजबूत बाहों। तो इसमें प्रश्न आ सकता है बेटे कैसे थे, तो मजबूत बाहों। ये देखो इधर पे मैं ऊपर कर देता हूँ स्क्रीन, जो सबसे पहला लाइन दिख रहा है उसमें आपको लास्ट वर्ड, लास्ट के वर्ड फोर वर्ड, फोर्थ वर्ड में देखो मजबूत बाहों वाले युवा बेटे। घर की मालकिन मेह, मेहरा अपने हरे भरे परिवार को देखती। घर की मालकिन कौन थी? तो घर की मालकिन थी मेहरा। देखती और सुख में भीग जाती। ये पांचों बच्चे उसकी उम्र भर की कमाई है। मेहरा की उम्र भर की कमाई क्या है, यह भी सवाल आ सकता है। तो उसके ये पांचों बच्चे उम्र भर की कौन कौन? बेटियां, युवा, सलोनी, संभली सा, ठीक है। आ, उस वे दिन भूल भूलते जब वह विवाह के बाद छः वर्ष तक उसकी गोद नहीं भरी थी। उसके मतलब जब मैरिज हो गई थी तो उसकी छः वर्ष तक गोद नहीं भरी थी। आ, उठते बैठते सांस भी गंभीर कठोर दृष्टि में उसकी सूची देह को टटोल जाती। रात को तकरी पर सिर डालते डालते वह सोचती कि पति के प्यार की छिप छाया में लिपटे लिपटे भी उसमें कुछ व्यर्थ हो गया है, असमर्थ हो गया है। कभी सख्तु सी जा सी ससुर के पास से निकलती तो लगता कि इस घर की देहरी पर पहली बार पाँव रखने पर जो आशीष उसे मिली थी वह उसके सार्थक नहीं कर पाई। वह ससुर के चरणों में झुकी झुकती थी और उन्हें सिर पर हाथ रखकर कहा, कहा था, बहुरानी फूलो फलो। कथा दर्पण के सामने खड़ी खड़ी वह बाहें फैलाकर देखती, क्या इन वाहनों में अपने उपजे किसी नन्हे मुत, मुत्रे को भर लेने की क्षमता नहीं। छह वर्ष की लंबी प्रतीक्षा के बाद सर्दियों की एक लंबी रात में करवाहट बदलते बदलते मेहर को पहली बार लगा था कि जैसे नर्म नर्म लिफाफा लिहाफ सॉरी लिहाफ में वह सिकुड़ी पड़ी है, वैसे ही उसे उसके तन मन प्राण, ये ध्यान रखना, तन मन प्राण के नीचे गहरे कोई धड़कन उससे लिपटी आ रही है। उसको ऐसा इमेजिन हुआ कभी सर्दियों की रात में करवट बदलते बदलते कि उसको लगा कि उसके तन मन प्राण के नीचे गहरे कोई धड़कन उससे लिपटती आ रही है, मतलब कोई छोटी सी हार्ट बीट उसको सुनाई टाइप की दे रही थी। उसने अधिकारी अंधियारे में एक बार सोए हुए पति की ओर देखा था और अपने से लज्जाकर अपने हाथों से आँख ढक ली थी। बंद पलकों के अंदर से दो चमचमाती आँखें थीं, दो नन्हे नन्हे हाथ थे, दो पाँव थे। सुबह उठकर किसी मीठी शिलात से घिरे घिरे अंगड़ाई ली। आज उसका मन भरा है, सास ने भंकार प्यार बरसाया है। तो जो उसके, उसने आँख बंद की तो उसको आँख बंद करने के बाद क्या दिखा, दो छोटी चमकीली आँखें, दो नन्हे नन्हे हाथ, दो पाँव छोटे छोटे, उसको ऐसे मतलब एक ड्रीम में दिखा। और जब सुबह उठी तो उसको सास ने बहुत सारा प्यार दिया। बहू अपने को थकाओ मत, जो सहज सहज कर कर सको करो, बाकी मैं संभाल लूँगी। वह कृतज्ञता से मुस्कुरा दी थी। काम पर जाते पति को देख मन में आया था कि कहे, अब तुम मुझसे अलग बाहर ही नहीं, मेरे अंदर भी हो। दिन में सास आ बैठी, माथा सहलाते सहलाते बोली, बहुरानी भगवान मेरे बच्चे को तुम सा रूप दे और मेरे बेटे सा जिगरा। <laughs> बहू की पलकें झुक गईं। बेटी उस मा, मालिक का नाम लो जिसके जिसने बीज डाला है वह फल भी देगा। जिसने बीज डाला है उसने वो फल भी देगा। उसकी सास उसकी बहुरानी को क्या बोलती है कि बेटी बहुरानी भगवान मेरे बच्चे को तुम सा रूप दे। मतलब वो उसकी सासू माँ डिमांड कैसे करती है इनडायरेक्टली फॉर उसके पोते के लिए कि जो मेरा आने वाला पोता है उसको जो रूप सुंदरता है वो तुम्हारे जैसा दे और मेरे बेटे जैसा जिगर दे, मतलब एकदम स्ट्रांगनेस मेरे बेटे जैसा दे। बहू की पलकें झुक गई, मतलब शर्म के मारे झुक गई। बेटी उस मालिक का नाम लो। मालिक कौन? भगवान। मालिक का नाम लो, जिसने बीज डाला है वह फल भी देगा। मतलब उनका एग्जाम्पल उसने ऐसा ताना मारा कि उसको बुरा भी ना लगे और एक अच्छा मैसेज भी मिले। मेहरा को माँ का घर याद आ, घर याद हो आया और उसी टाइम उसको अपनी माँ की याद आ गई। पास पड़ोस की स्त्रियों के बीच माँ भाभी का हाथ आगे कर रही है। बाबा यह बताओ मेरी के भा, मेरी के भाग्य में कितने फल हैं। तो मतलब ये चली गई अपने माइक ससुराल, सॉरी ससुराल नहीं, मायके, अपनी माँ के घर पे। और वहाँ पे एक बाबा आया था जो सबकी हाथ रेखा देख के बता रहा था कौन के आ, क्या है उसका भविष्य। तो उसकी माँ बोलती है मेरी के भाग्य देख, भाग्य में कितने फल है। फल यानी बच्चे, एक इसमें बुक में हमें थॉट दिया गया है मतलब अलग तरह से बात करके थोड़ी घुमा फिरा के ये स्टोरी बनाई गई, लेकिन बहुत अच्छी स्टोरी है। पास खड़ी मेहर समझ नहीं पाई थी, हाथ में फल, उसको डाउट आया। उसकी माँ ने कैसे पूछा, ये नहीं पूछा कितने बच्चे, हाथ में फल, वो भी सोचने लगी हाथ में फल, क्वेश्चन मार्क है इसलिए देखिए, माँ हाथ में फल कब होते हैं? तो ये आप नोटी पॉइंट कर लो क्योंकि एग्जाम में आ सकता है। मेहर ने अपनी माँ से कौन सा सवाल किया, तो मेहर ने अपनी माँ से ये सवाल किया, हाथ में कब फल होते हैं, फल किस आ, किसे कहती हो माँ? माँ लड़की की बात सुनकर पहले हंसी, फिर गुस्सा होकर बोली, दूर हो मेहरा, जा बच्चों के संग खेल। उसकी माँ बोली तू अभी छोटी है, जा बच्चों के संग खेल। उस दिन मेहर का छोटा सा मन यह समझ नहीं पाया था, पर आज तो सास की बात वह समझ ही नहीं, बूझ भी नहीं रही थी। बूझ भी नहीं रही मतलब सॉल्व ही नहीं हो रही थी। बहू के हाथ हाथ बहू के हाथ फल होते हैं, बहू के भाग में फल होते हैं और परिवार की बैलगाड़ी बेल बढ़ती है। मेहर की गोद में इस परिवार की बेल बढ़ बढ़ी है, बेल बड़ी है, बेल बड़ी यानी जो आने वाली जनरेशन, बेल बड़ी। आज घर में दो बेटे हैं, उनकी बहुएं हैं, <coughs> ब्याह देने योग दो बेटियां हैं। हल्के हल्के कपड़ों में लिपटी उसकी बहुएं जब उसके सामने झुकती हैं तो क्षण भर के लिए मेहर के मस्तक पर घर की स्वामिनी होने का अभिमान उभर आता है। स्वामिनी यानी the queen of our home, स्वामिनी होने का अभिमान उभर आता है। अभिमान यानी मतलब बोलते हैं ना <coughs> अकड़ थोड़ी सी, मतलब अच्छा लगता है उसे। वह बैठे बैठे उन्हें आशीष देती और मुस्कुराती, बिल्कुल ऐसे ही वह भी कभी सास के सामने झुकती थी। ये ध्यान रखना, सास भी कभी बहू थी जो सीरियल आता था उसमें लिखा है, वो भी कभी सामने सास के सामने ऐसे ही झुकती थी। आज तो वह तिखी निगाहें वाली मालकिन बच्चों की दादी अम्मा बनकर रह गई है। पिछवाड़े के कमरे में से जब दादा के साथ बोलती हुई अम्मा की आवाज़ आती है तो पोते क्षण भर ठिठक कर अनसुनी कर देते हैं। बहुएं एक दूसरे को देखकर मन ही मन हंसती हैं। लाडली बेटियां सिर हिला हिला कर खिलखिलाती हुई कहती हैं, दादी अम्मा बूढ़ी हो आई। अब यहाँ से देखो, हाँ, यहाँ से ध्यान से सुनना। तो चलिए पार्ट टू करते हैं हम इसका, अभी अपलोड होगा पार्ट टू। ये वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई है तो हम वापस स्टार्ट करते हैं। Thank you for watching, मिलते हैं पार्ट टू में।